मुलाना जर्जी साब जेल बे जाहिरे हमारी जमात के बश्चूर मुकरिर है आलिमे दीन है हम सबको उनके हट में दुआ भी करनी चाहिए उनके तालुक से जो भी आसानी हो सके हमें उसके लिए पहल करनी है अब ये जो इतने सारे ये कैमरे लगें मुझे आप बताईए कि क्या ये मुनासिब है परेशानी तो अलग बात है ये जितने चैनल वाले है इनका मकसद क्या है जादा से जादा व्यू हासिल करना ताकि उनके चैनल की गुरोथ हो उनकी इंकम अब ये अपने आप में खुद एक शरही मसला है कि क्या चैनल की कमाई दुरुस्त है उलमा कहते हैं कि चैनल की कमाई दरहकीकत उस पर आने वाले एड की कमाई है एड अगर सही है तो कमाई सही है एड अगर खराब है तो कमाई सही नहीं अब इस बात की गारंटी कौन लेगा कि आप तक्रीर आपने आखरत पर तक्रीर अपने चैनल पर अपलोड की खियामत के उपर तक्रीर अपलोड की और बीच में लड़की का नाच आ रहा है किसी फिल्मी हिरोईन की तस्वीर आ रही है तो सबसे पहला सवाल तो यही है कि हर गली हर नुकड़ पर जो एक चैनल खुला हुआ है और इतने जाहिल है बास चैनल वाले उनको हिंदी लिखने की तमीजने उनको उर्दू लिखने की तमीजने उनको ये पता नहीं कि मजक्कर क्या है मौननस क्या है उन्होंने चैनल बना दिया साप अंगुटा चाप हैं हिंदी कुछ आ रही नहीं रही इंगलिश कुछ आ नहीं रही उर्दु कुछ आ रही उर्णी खोल दिया अब उस पर उन्होंने जो हेडिंग डाली है अभी आपने सुना मौलाना जर्जीश साप जेल भे जाहिर हमारी जमात के एक मश्वूर मुकरिर है आलिमे दीन है हम सबको उनके हट में दुआ भी करनी चाहिए उनके तालुक से जो भी आसानी हो सके हमें उसके लिए पहल करनी चाहिए अब मेरी तक्रीर का टॉपिक कुछ और है आपने मेरी किसी पुरानी तक्रीर का कोई किलिप ले लिया और हेडिंग डाल रहे हैं कि मौलाना जर्जी साफ जेल क्यों गए मौलाना जर्जी साफ जेल से कम निकलेंगे उनके साथ क्या साधिश होई क्या है भाई भी मेरी तक्रीर पर नंगी औरतों की दस्वीरे लगा करके आप थमनेल बना रहे हैं मैं अगर चाहूं तो बाज चैनर वालों का नाम भी ले सकता हूं मगर मैं एक मौका दे रहा हूं नाम लेना मैं मुनासिब नहीं समझता मेरे भाईयों आप इसकी इसलाह कर दीजी आप तक्रीर अरे आपको अगर यही सब करना है तो आप नाच गाना डाले तक्रीर को बदना मत कीजी आप चैनल बना है इसलामी तक्रीरों के नाम पर और उस पर आप एक अच्छी खासी तक्रीर की थमने लाप लगा रहे गंदा सा थमने लगा रहे उस पर और तो पर जो है क्या बोलू मेरे भाई तो मेरे भाई यू ये ये आपके जलसे में आने वाली एक बड़ी खराबी है इसकी आप इसला की कोशिश है दोसरी चीज़ अब बहुत धीरे धीरे ये चीज़ आम हो रही है इश्तिहार पे फोटो डालने की क्या जरूरत है भाई इसकी अब्दलगफार साब को लोग जानते हैं आपको फोटो डालने की जरूरत नहीं है शैक बदरुत दोजा साब बहुत मशूर शक्सियत था आपके दरम्याद उनका फोटो डालने की जरूरत नहीं है पहले मैं बंगाल में ये चीज़ें देखता था आपके सीमानचल में नहीं थी अब सीमानचल में भी आ चुका पोश्टर पर तस्वीरें उसके बाद बड़े फाटक और बैनर बनाए जा रहे हैं उसके उपर बड़ी बड़ी तस्वीरें मेरे भाईयों ये जलसों को आप एक फितना मत बनाए ये अल्ला के बास्त मुझे बड़ी खुशी हुई अभी कटिहार और आसपास की जमियत की तरफ से कुछ ऐसे भी ऐलानात आए कि अब हम रात भर के जलसे नहीं करेंगे कई जलसे कैंसिल भी हुए यहां तक मैंने सुना कि जमियत की जमियत की जमियतारों ने का कि हम मदरसे वालों को तोसिया नहीं देंगे अगर वो रात भर जलसा करेंगे मेरे भाई ये बिल्कुल सही फैसला है रात भर तक्रीर आप सुनें और फजर की नमास में एक आत्मी भी नरह है ऐसा जलसा करने कराने के कोई मतलब नहीं है आप कम सुनिए आप हमारे यूपी में चले आई या आप महराष्ट में चले जाई या दूसरे स्टेट में चले जाई आई प्रोग्राम बारा बज़े के बाद नहीं होता है ग्यारा बज़े तक मैक्सिमम बारा बज़े तक प्रोग्राम खतम रात भर प्रोग्राम करने की क्या ज़रूरत है मेरे भाई लोग कहते हैं मुलिजा हमारे या गाओं देहाद से लोग आते हैं हम रात में छोड़ देंगे लोग कहां जाएंगे ये सब बहाने अब बंद कर दीए सब के पास अपनी सवारी का सादन है अब लोग अपनी अपनी गाड़ीों से आते हैं अगर किसी के बास सवारी का सादन नहीं है ठीक है वो कहीं आराम कर लेगा अपनी रिष्टारी में या मस्जिद वगरा में इंतिजाम हो जाएगा रात भर आप प्रोग्राम मत रखे मेरी बात ने अगर आपको बुरी लग रही हूं मुझे माफ फरमाईएगा लेकिन ये हैं ये चीज़े इसको दूर करने की जरूरत है मेरे भाई और जब तक आप कदम नहीं बढ़ाएंगे ये चीज़े दूर नहीं हो मैं अल्ला से दौा करता हूँ अल्ला ताला हम सब को अपनी कमियों को दूर करने के तुश्यक्ता अफरमाए आमीन मेरे भाईयों ये रभी लगवल का महीना है इस महीने को अल्ला के प्यारे नभी के साथ बड़ा गहरा तालुक है इस महीने का अक्सर सीरफ निगारों के मताबिद इसी महीने में में अल्ला के प्यारे नभी पैदा हुए इसी महीने में Allah के नबी दुनिया से गए इन्तिकाल हुआ आपका, वफात हुई आपकी और इसी महीने में अलला के प्यारे नबी मक्का से मदिना पहुंचे तो रवियुल-ओल के महीने को बड़ा गहरा तालुख है अल्ला के रसूल की सीरस और आज आपने देखा होगा हमारे बहुत सारे भाई रभी लगुल की बारा तारी को जश्ट मना रहे हैं, खुशी मना रहे हैं, डीजे बजा रहे हैं कोई नाच रहा है, कोई गा रहा है, कोई केक काट रहा है क्या नाम दिया गया इसको? कि शाहब हमें रसूल से महंभबत है कौन ऐसा मुसलमान है जो यह कहेगा हमको रसूल से महभबत नहीं रसूल से महभबत यह हमारे एमान के एक हिस्सा है इसके ब हम मौमिन हो यह नहीं सकते Allah के प्यारे नभी फर्माते है ला यूमिनु आहदुकुम हट्टा अकून अहब इलेहिमिन वालिदिही ववलदिही वन्नास अजमाइन तुम मेंसे कोई इंसान उस वक्त तक मुमिन नहीं हो सकता जब तक अपने बाप से जादा अपने अलाद से जादा और तमाम लोगों से जादा वो अलाद के नभी से महबत न करे जब तक तमाम लोगों से बढ़ करके वो अपने नभी से महबत न करे तब तक उसका इमान मुकमल नहीं हो सकता वो मौमिन नहीं हो सकता सवाल ये पैदा होता है कि क्या नभी से महबत अपनी जान से भी बढ़के करनी चाहिए बई माबाप से जादा तो करनी है औलाज से बढ़के करनी है सारे लोगों से बढ़के करनी है क्या अपनी जान से भी बढ़कर के महबत करना है नभी के साथ قرآن मजीद जवाब देता है नभी से महब्बत एमानवाले अपनी जान से बढ़ करते हैं अपनी जान से जादा वो नभी से प्यार करते हैं नभी उनको अपनी जान से जादा मेहबूब होते है बुخारी की रुएत है حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کے ساتھ ہیں اور اللہ کے نبی حضرت عمر کا ہاتھ پکڑے ہوئے حضرت عمر بڑے جذبات میں آ کر کہتے ہیں کہ اے اللہ کے نبی میں سب سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں سارے لوگوں سے زیادہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں اللہ من نفسی سوائے اپنی جان جان سے زیادہ آپ سے پیار نہیں کرتا اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا اے عمر لا والذی نفسی بیدہی حتی اکونا احب اعیقا من نفسک اے عمر اُز ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے جب تک تم اپنی جان سے بڑھ کر کہ مجھ سے محبت نہ کروگے جب تک اپنی جان سے زیادہ تم مجھ سے پیار نہ کروگے تب تک تم مکمل ایمان والے نہیں بن سکتے تب تک تم مکمل مومن نہیں بن سکتے حضرت عمر نے دیکھیں یہی ایمان والے کی نشانی ہو ایمان والے کی نشانی یہی ہوتی ہے کہ فوراً اپنی غلطی سے رجوع کر لیا اور حضرت عمر نے کہا کہ اے اللہ کے نبی میں اب آپ کے سامنے اعلان کرتا ہوں کہ میں اپنی جان سے بڑھ کر کے میں آپ سے محبت کرتا ہوں اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا اے عمر اب جا کر کے تمہارا اسلام مکمل ہوا تمہارا ایمان مکمل ہوا تو نبی سے محبت ایمان کا ایک حصہ ہے میرے باید نبی سے محبت ہمیں جان سے بڑھ کر کے کرنی چاہیے مگر سوال یہ ہے کہ ہم نبی سے محبت کیوں کریں اور نبی سے محبت کیسے کریں ان دونوں سوالوں کا جواب آج کی تقریر میں میں دینے کی کوشش کروں دنیا میں ہم بہت سارے لوگوں سے محبت کرتے ہیں ان کی خوبیوں کی وجہ سے ان کی ان کے کمالات کی وجہ سے کسی کی آواز ہمیں پسند ہے کسی کا انداز ہمیں پسند ہے کوئی بہت خوبصورت ہے کرکٹ جو لوگ کرکٹ دیکھتے ہیں ان کا کوئی پسندیدہ کرکیٹر ہے انہیں کرکیٹر سے محبت ہے کہ صاحب اس کے اندر کرکٹ کھیلنے کی ایک ادا ہے ہے کہ نہیں انسان دنیا میں کسی سے محبت کرتا ہے اس کے کمالات کی وجہ سے اس کی خوبیوں کی وجہ سے میرے پیارے ساتھیوں اگر ہم محبت کا یہ میار اپنے نبی کے اوپر اس کو سٹ کریں اگر ہم اللہ کے پیارے نبی کے اندر دیکھیں کہ کون سی خوبیاں آپ کے اندر موجود ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ دنیا کی کوئی ایسی خوبی نہیں ہے کوئی ایسا کمال نہیں ہے جو اللہ کے پیارے نبی کے اندر موجود نہ ہو آپ ہر خوبی کے مالک ہیں ہر اچھی چیز آپ کے اندر موجود ہے آپ کی صیرت اور کردار تو اتنا بہترین ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے کردار کی تعریف کرتا ہے قرآن میں اللہ فرماتا ہے وَإِنَّكَ لَعْلَا خُلُقِ نَعْزِيم اے نبی آپ بڑے عظیم اخلاق کے مالک ہیں آپ کا اخلاق بہت اچھا ہے آپ کا اخلاق کو ایسا ہے کہ دس سال تک حضرت عانس صاحب کی خدمت کرتے ہیں اور دس سال کی خدمت کرنے کے بعد حضرت عانس یہ ریپورٹ دیتے ہیں خدمتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشر سنین میں نے اللہ کے نبی کی خدمت دس سال تک کی فَمَا قَالَ لِي اُفِّن قَدْتُو دس سال کا پیریٹ گزر گیا اور اللہ کے پیارے نبی نے مجھے کبھی اُف بھی نہیں کہا دس سال کوئی معمولی مدت نہیں ہو دس سال تک میں نے اللہ کے نبی کی خدمت کی اور دس سال میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اللہ کے نبی نے مجھے کہا ہو اُف کہا ہو کسی کو تکلیف پہنچانے کے لیے سب سے ہلکا لفظ عربی زبان میں کیا ہوتا ہے اُف اسی لئے اللہ نے قرآن میں کہا کہ اپنے والدین کو اُف بھی مت کہو حضرت عانس کہتے ہیں کہ دس سال میں اللہ کے نبی نے مجھے کبھی اُف بھی نہیں دیا کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میں نے کوئی کام کیا ہو اور اللہ کے نبی نے فرمایا ہو کہ ایانس تُو نے یہ کام کیوں کیا اور کبھی ایسا بھی نہیں ہوا کہ میں نے کوئی کام نہیں کیا और अल्ला के नभी ने फर्माया कि आयानस तूने ये काम क्यों नहीं किया ये मेरे नभी का अखलाफ था सच्चे इतने थे कि आपके बड़े बड़े दुश्मन भी कभी आपको जूटा न कह सके अमानतदार इतने थे जब मक्का से मदीन आप जा रहे थे लोग आपके खून के प्यासे थे लोग आपको जान से मार देना चाहते थे मगर उस वक्त भी मक्का वाले अपनी अमानत अगर गिजी के पास रखवाते थे तो जनाब मुहम्मद रुसूल अल्ला के पास रखवाते थे बहादूर इतने थे के जंग के मैदान में जब सारे लोग मैदान छोड़के भाग जाते अल्ला के नभी मैदाने जंग में खड़े रहते और कहते आनन नभी उला कजिब अन अब्दु अब्दु अब्दिल मुत्तलिब ओ लोगो मैं अल्ला का सच्चा नभी हूँ मैं अब्दुल मुत्तलिक का बेटा हूँ मैं जूटा नहीं हूँ ओ लोगो मेरी तरफ आ जाओ अल्ला के नभी मैदाने जग में टटे रहते थे बहादूर इतने सखी और फयाज इतने थे कि कभी आपने किसी को ना नहीं का जब भी आप से किसी ने कोई चीज़ मांगी आपने कभी किसी को ना नहीं का एक सहावी अल्ला के नभी के पास आते हैं आय अल्ला के नभी मैं एक चादर आपको गिफ्ट करना चाहता हूँ मैं एक चादर आपको देना चाहता हूँ एक हदीश में कि अवरत आती है ये सहाबिया आती है ऐ आई ला के नभी मैं आप एक चादर देना चाहती हूं उसने एक वेतरीन चादर अल्ला के नभी को लाकर के दे दी इत्वाक से अल्ला के ब्यारे नभी के पास उस वक्त कोई और चादर नहीं थी आपको चादर की जरूरत भी थी आपने उस चादर को कबूल कर लिया और उस चादर को आप पहनने लगे ओड़ने लगे एक सहाबी की नजर पढ़ गई आय अल्ला के नभी ये चादर बहुत अच्छी लग रही है आई अल्ला के नभी कि आप अपनी चादर मुझे को गिफ्ट कर देंगे कि आप अपनी चादर मुझे को दे देंगे अल्ला के प्यारे नभी ने अपनी चादर को उतारा और सहावी को दे दिया फोर उतार करके दे दिया दूसरे सहाबा ने उस सहाबी से कहा तूने ये अच्छा काम नहीं किया तू जानता है कि अल्ला के प्यारे नभी को चादर की जरूरत है आपके पास कोई दूसरी चादर नहीं है और तू ये भी जानता है कि अल्ला के नभी किसी को ना नहीं करते जब नभी से कोई चीज़ मांगी जाए तो नभी किसी को ना नहीं करते तूने क्यों नभी से ये चादर मांगी वो साभी कहने लगे ओ लोगो मेरी तरफ गलत नजोरों से न देखो मैंने ये चादर क्यों मांगी है जरा मेरा मकसद भी तो सुनो मैंने ये चादर क्यों मांगी है मैंने ये चादर इसलिए मांगी है क्योंकि इस चादर को जनाब मुहम्मद रसुल्ला ने पहना है और मैं ये चाहता हूँ कि मैं इस चादर की बरकत हासिल कर लूँ जो कि ये चादर नबी के जिसम के उपर गई है अल्ला के प्यारे नबी ने पैना ए इसलिए मैं चादर मांग रहा हूँ और में इस चादर को अपना कफ़न बनाना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि जब मेरा इंतिकार हो जाए जब मैं मर जाऊँ तो इसी चादर में मुझे कफना दिया जाए ये अल्ला के नभी का अखलाब था गाली का जवाब आपने गाली सनी दिया आजकेल सोशल मीडिया पर एक पोश्टर बड़ा वाइरल हो रहा है हमारे भाईयों ने जो 12 रभी लेवल को ही दे मिलादू नभी मनाते हैं जो मैं तक्री में बयान नहीं कशन can वहभी क्या गाली ले लिए क्यों साब नभी के चाहनेवाले हैं और यह गुस्ताफ़ लोग हैं ये लोग नहीं मानते इसलिह हम इनको गाली देंगे वहभी के साथ हमने गाली के लवाद इसके बात ओ लोगो जरा शर्म करो जरा शर्म करो जिस नभी की मुहबत के नाम पर तुम आज दूसरों को गाली दे रहे हो उस नभी ने अपनी जुबान से कभी गाली नहीं दी उस नभी का हाल तो ये था अम आईशा फरमाती है मा कान रसूल लाहि वसल्लम अ फाहिशًवला मतफाहिशًभ मुत भाने काना रसौला वाहिशन अल्दा के प्यारे नभी ने कभी अपनी सुमां से गंडा लबज इस्तामण नहीं किया कभी गाली के जवाब में भी आपने गाली नहीं ती वला सखाबन फिलस्वात अल्ला के प्यारे नभी बाजारों में चीखने चिलाने को पसंद नहीं करते थे ओ लोगो जो नभी बाजारों में चिलाने को पसंद नहीं करता था आज उस नभी की मुहपत के नाम पर आप डीजे बजा रहे हैं सारे गाओं को सुना रहे हैं सारे घर वालों को सारे मुहले वालों को सुना रहे हैं, रास्ते बन कर रहे हैं, आज मेरे पास वीडियो आया है मुंबही का, बड़े बड़े डीजे बज रहे हैं, गाने बज रहे हैं, म्यूजिक बज रहे हैं, जिस नभी ने म्यूजिक की आवाद सुनकर अपने कानों में उंगलियां डाल ली हो जिस नभी ने म्यूजिक को शेतान का अला करार दिया हो आज उस नभी की पहनाईश के जशन के नाम पर आप म्यूजिक बजा रहे हैं केक भी काटा जा रहा है नभी ने तो अपना नाम नहीं काटा हजरत अली मेरे पहसंती हो कि आज मुशबत के नाम पर हम कहा जा रहे है मुझे तो हैरत उनके उलमा के उपर उनके मौलवियों के उपर है वो अपने पेट की धुकानों को चलाने के लिए अपनी आवाम को कैसे घलत रास्ते की तरफ लेकर के जा रहे हैं ओ लोगों आओ मैं तुमको बताता हूँ अल्ला के नभी से मुहबत का क्या मतलब है अल्ला के नभी से मुहबत किस चीज को कहते हैं ज़रा कुरान का सुरे तौबा की आयत नमबर 24 उठा लो हम लोगों को बहुत सारे लोग 24 नमबर भी बोलते हैं कि ये वहाबी लोग 24 नमबर होते हैं आओ 24 नमबर का मतलब समझना है तो ज़रा हमसे समझो सुरे तौबा की आयत नमबर 24 उठा कुरान का दस्वा पारा